नमस्कार दोस्तों, आज की न्यूज़ में आपका स्वागत करते हैं। तो लास्ट तक न्यूज़ देखिएगा, मैं आपको बताऊंगा कि पबजी मोबाइल बैन नहीं होगा दोस्तों। जी हाँ, आपने सही सुना, पबजी मोबाइल ban india में नहीं होगा दोस्तों। क्यों नहीं होगा तो मैं आपको बता देता हूँ कि ये Chinese game नहीं है दोस्तों, ये जापानीज़ मूवी पर इंस्पायर होके कोरियन कंपनी ने इस गेम को बनाया है दोस्तों। तो उस कंपनी का नाम है ब्लू वेल कंपनी दोस्तों, आप देख सकते हैं। तो टेंसेंट ने सिर्फ मोबाइल के लिए बनाया है दोस्तों ये गेम, तो हम ये नहीं मान सकते कि ये Chinese game है दोस्तों। आपको टेंशन लेने की कोई भी ज़रूरत नहीं, ये गेम दोस्तों इंडिया में बैन नहीं होगी दोस्तों। कौन से एप्लीकेशन बैन हुई है मैं आपको बता देता हूं दोस्तों। tiktok, hello, UC browser, ऐसे बहुत सारे एप्लीकेशन बैन की गई है। तो वो एप्लीकेशन ख़तरनाक है, इसलिए सरकार द्वारा उन एप्लीकेशन को बैन किया गया है। लेकिन पबजी प्लेयर्स को चिंता करने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। ये एक कोरियन कंपनी का गेम है जो टेंसेंट द्वारा बनाया गया है। क्यों बनाया है? क्योंकि टेंसेंट कोरियन कंपनी ने चाइना में पबजी मोबाइल को रिलीज़ किया गया था, लेकिन वहाँ पर चाइना ने उस गेम को बैन कर दिया। तो उन्होंने अलग ही नाम से एक गेम, यही गेम अलग नाम से वहाँ पर टेंसेंट द्वारा रिलीज़ किया गया। तो कुछ कोरियन कंपनी ने चाइनीज़ कंपनी में कुछ पैसे इन्वेस्ट किए, इसलिए गेम ये वहाँ पर है दोस्तों। यहाँ पर हमारे इंडिया में ये गेम बैन नहीं होगा। तो जो पबजी प्लेयर है वो दिल खोल के खेलो यार, लेकिन ज़्यादा मत खेला करो। अगर आप पबजी के फ़ैन हो तो एक वीडियो में एक लाइक और एक सब्सक्राइब तो बनता है। तो आपको बता दें कि कौन सी एप्लीकेशन, टिकटॉक एप्लीकेशन दोस्तों बैन हो सकती है। टिकटॉक एप्लीकेशन विवादों में बहुत दिनों से चल रही है, ठीक है दोस्तों। तो ये एप्लीकेशन हंड्रेड परसेंट बैन हो सकती है। पबजी मोबाइल अभी तक बैन होने का कोई भी लिस्ट नहीं आया है। तो वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि मैं ऐसे ही लेटेस्ट न्यूज़ लाता रहता हूँ।